दूस्तों को बड़े को पर नाम छोटे को शुब्यार मैं आर्ती है अपने चैनल में आप दोखा, बहुत स्वाधत करते हूं, ऐसका आधका ब्लोक का सुबात करते हैं कुछ इस परखार से हमारे मंदेज से ही सुबात करते हैं, और हमारे मन्दीन से घ्र और चूंपने लिए है ना उसे सकून मिल रहा है सामोते होते जो उस बाथ हमारे घर में मच английाता है मैं सामने एक पोट सकते उसको लोगई बाथ दो बजे के बाद इתना हमारे घर में म Unwath अभी फिलहाल गर एक्तम क्लीन देख रहा है, साप सोत्रा कहीं भी कुछ नहीं और ग्यारा बजे तक रहेगा, ग्यारा बजे के बाद खलका हलका होना सुरू हो जाएगा इसके बाद क्या होगा, मरलब उसको बुला जाता है ना, दो बजे के बाद पूरा असपात हो जाएगा बच्चे लोग तो बनमासी करता है, उलों का खलका ख़िलोना, आज खुद समेटा है, मेरा बाबु छोटे वला बड़ा बड़ा नहीं समेटा है, नहीं खिलेंगें नहीं समेटेंगे लेकिन खिलने के समय आगे रहेगा चोटा वल्ला से जगड़ा कर खेलेगा और बड़ा वल्ला क्या ही बोल सकते हैं उसको और चोटा वल्ला अपना सारा खेलोना समीर देगे चिपा देंगे और आज दिखते हैं एक खैला में सारे चीज फर दिया है तो अच्छा लग रहा है चलिए ब्लोग कंटीनिव करेंगे आप लोग भी बननीएगा और देखते हैं कहां तब लोग आज ले जा पारे हैं कल तो नहीं हो पाये था सारे दस बजी के पाद हम ब्लोग के लिट करके और फिर छोड़ दिये थे और आज अधिने हुआ है और आज था सी नॉर्माल है जाता भी नहीं है कम भी नहीं है लेकिन है फिवर तो बिल्कुल गाईब हो गया इसलिए हमको फुसी मिल रही है तो इब थरा वोना ही था तो इधर यह हो गया तो अच्छा हुआ और उधर होता तो तो आसा लगता तो चलिए प्ता है दोस्तों कभी कभी हमें हर चीज को सहिकार करना पड़ता है चाहा reps in परिस्ति किसी भी मोलर क्यों नहाँ हम ना सबतर ही में हर चीज को करने काबिल रखते हैं कि हमारे लिए वह ऊपकर लिखे हúa रहता है। वहीं बना रहता है को ही सोचते है हम सबस्ट इस तब कभी हमारे फैमिली, हमारे पैरेंस, हमारे बच्चे, हमारे आजपास के लोग, समाज के लोग, कुछ ही इस तरह के बाते बनाते नहीं शुरू कर देते हैं, कि हम उनको सुन करना, अपने सान सिलता को सुन, खोने लगते हैं, हमें ये भरोसा ही नहीं जा जाते हैं, कि हम बहुत सारी चीजों को सुनने को मिलती है हमारे समाच में बहुत अच्छे सोचने वाले वेखती है और बहुत घुरे सोचने वाले वेखती है जिसको घुरे और अच्छे की गिंती में नहीं रखा जाता है क्योंकि ऐसे से वेखती हमारे सामने आकर कुछ ऐसे बाते बोल कर चले जाएंगे हमारे मुखे सामने और हम लोग सिर्ट देखते ही रहा जाएंगे और या फिर उन्हें कुछ बोलो तो गलत हो जाएंगे और फिर सहन कर लो तो फिर उनके हिसाब से सही हो जाएंगे लेकिन अपका जवाना वो नहीं रहा कि हम सहन करके अपने बीतर कुछ कर ले पहले कि जवाने में आवरत को मुख से बोली तक नहीं निकल दी थी कुछ ना बोल दी अब यदि एक वर्ड बोल दी तो फिर बहुत बढ़ी बहुत बोलने वाली लड़िश माने जाती है कभी-कभी हमारे घर में ऐसे वेक्ती भी होते हैं जिनके हर बात सुनने के बात भी आपकर लद्धी होते हैं कभी सही नहीं होते हैं और कभी-कभी ऐसा मन करता है कि मैं सबकी फर्माइश पूरी करती हूँ सिवा अपनी ये भी कभी कभी अपने लगता है हमारा काम अभी सिर्फ पलाई पर फोकस करना है लेकिन जिसे साथ से सभी लोग की बाते सुनने को मिलती है और जिसे साथ से सभी के बाते पूरी करने को मिलती है कि मैं क्या ही बोलूँ और सभी को सभी बच्चे हो या हमारे करन हमारे हस्बेंट की हो सभी को सभी चीच टाइम पे चाहिए होता है और देना भी पड़ता है क्योंकि वो मेरा फर्च है मेरा काम है और यदि आपरवाई करते जाए तो साथ ये सहे नहीं होगा क्योंकि घर की अवरत हम है और हमें को ये समझना चाहिए कि हमारे घर के और मेंबर किस परकार से रहेंगे किस तरद तर ये किसे हमको रखना होगा पैरेंस को पैरेंस क्यों भाग किया है तो कि पैरेंस का हर हरकत बच्चे सीखते हैं उनको जो करते हैं न वो सब सारी maturity बच्चे के भी बच्चाती है हम अपने तरब से पूरी कोशिस करते हैं कि अपने बच्चे को सही काबिल बनाए सही मार दर्सन दे और इसलिए ज़्यादातर बाते को सहन सिलता में हम बदलते हैं क्योंकि यदि बाते सुनकर जवाब देने लग जाए न तो बोनने वाले की कमी नहीं हैं हमारे आसपास तो हमारे इतना ही गुजारी से हमारे कानों को कि आप सिर्फ सुनिए किसी को नहीं बोलिए वक्त आपको जवाब जरूर देगा और हमारे जहरे हमें जवाब ने देंगे हमारे मतलब हमारे मुझ से जवाब ने निकलेगा बली कि आपको खुद उछवाब ने आदित पर जाएंगे हमें इसतना काविट बनाते देंगे कि आप खुद ही उस जवाब का अर्थ खुद ही खुद समझ चाहिएगा कि ये क्या है बस अपनी कानों से ये गुजारी से कि आप सिर्फ सुनिए वक्त है खुद जवाब देते गा और सहन सिल्टा ही मांगते हैं हम कि हमें सहन सिल्टा मिन दिजिए और हम सहन कर सके हर वो बात को जो समाच यजा हमारे आज़ पास के लोग या हमारे भर के लोग या हमें जो जैसे बोलते हैं चल दीऑ और हमारे साथ साथ आपड़कों से भी यही है कि आपड़कोंगी फिर्फ सुनिए यदि आफ मेहनत करते हैं ना तो एक दिन ज़रूर सपल होगा को कहीं भी नहीं छोड़ना है बीच मुकाम पर तो हरकी से नहीं हमें सबलता चाहिए और सबलता को प्राफ भी हमें को करना है तो दोस्तों यहां पे मेरी नाखुन की नीचे जो चम्रे होते हैं वो छूट रहे थे और काफी तेज दर्द हो रहा था बार में हाथ महीं पे जा दर्द भी करता है तो वो दर्द बर्दास चाने के लिए सख जाते हैं लेकिन जो मिचला वराता है चम्रे छूटने छूटने टाइप का वह हमें बर्दास नहीं होता है तो यहां पे अभी हम कर रहे तो इस्टेडी खाना स्वरी नास्ता वेगरा बना लिये थे और अभी खाना ने बनाया है थोड़ी दिए स्टेडी करके जल्द है स्टेडी खाना वराने जाएंगे क्योंकि फाना जल्द हैंगे आज हमको बैंक क्या चाना था हमकी बैंक से और बैंक का बात बता देते हैं आज ज़्यों ज़्यादा लॉंग नहीं आज बेंग जए थे बट काम नहीं बाद था हमारे जो मुबाइल नमबर है वो एड करवाना था नमबर पहले बाला मुबाइल नमबर एड था तो चेंज करवा के यह करवाना था कई दिनों से मैं यहां माँ भटक रही थी बट को समझ मे नहीं आता है क्योंकि मैं यहां पर चाते मतलब चाते नहीं चाती हूँ या फिर जो भी समझ दिजे और चाता हम यहां पर नहीं कर पाते हैं तो आज फाइनली वो दिन आया जब मैं गई थी बैंक को लेकिन बैंक में मेरा काम नहीं हुआ और उनको रीटेन आना पड़ा य कि मेरा खाता जो है न वह माई किस है और वहीं पे होगा काम और अभी सहद कुछ ठीक नहीं चारता है मेरे साथ हमें ही जानते हैं जो भी चीज करते हैं न थोड़ा बार मतलब खराब होई चाहता है इसी बचा से आज हमको बहुत खराब लगा बहुत घंटो तक लाइन में ल पहां क्या करना अकेल है यह गह होई थी हम बहुत दिरों सब लें लेकीन करके नहीं करते हैं हम प mirrors लाय गर्में स्टाहिं प्रशश पड़ा बिर अग्र खना इसमिए पेंका यहां कोुंझा शाल में कर तो लिग मेंदा habitat यहां का है तो फिर वह बोले वहां जाके आप चेंज करवाएगे गा तो आपका हो जाएगा बेंग का काम थोड़ा से होता है लाइन विगरा करने के लिए और दिस्प्लीन भी था देखे लिए अजब एक के पीछे एक लाइन लग करी हो सबी लोग करवा रहे थे और करवान उन पर विगरा चलाने में दिक्कत होती है और हमें उसकी जरूरत हमेशा के लिए परती है इसी वज़ए से हमको करवट करवाना है नमबर तो नहीं हुआ काम कोई बात नहीं ने इस बार जब भी मैकर चलेंगे तो फिर यह काम जरूर करवाएंगे तो आप लोगों से सेयर शाहर पर भी करेंगे हो सकेगा तो यहां पर स्टेडी और फिर पता है यहां से उठने के बाद जात मॉबलॉउग बना ही ने पाएं कि अब रागे लेटे तो रात हो जा था मतलब रात में साम हो ही जाता और जाब हम उठें बाबुलो को दूद बगरा दीए चाय बगरा बनाए इसके बाद फिर हम बाबुलो को पढ़ाने भी लग गए जैसे कि आप लोगों को पता है कि रात को उमको बिल्कुल भी समयने मिल मतलब 6 to 9, 10 तक बोल सकते हैं, वो टाइम बच्चों के लिए हैं, तीन घंटा बच्चे को पढ़ाने में जाता है, और एक घंटा खाना किलाने में, रोटी, और एक आधा घंटा सुलाने में, और आधा घंटा मतलब पहले दूर वेगरा पिलाने में, तो इतना टाइम में यदि बच्चे लोग का हमबाग कम रहता है, तो जल्दी छुटी हो जाता है, तो थ्वासा टाइम मेरे लिए निकल जाता है, लेकिनों कभी निकलता है, ना के बराबर, तो अभी यह सब चल रहा है, इसके बाद जब बच्चे लोग सो जाते हैं, तो जो टाइम मिलता ह इसके बाद मैं steady करती हूँ और अभी 2-3 दिनों से मैं video edit भी करती हूँ अभी मैं बैटको video edit कर रही हूँ और अभी बज गया होगा 111 बज गया है क्योंकि अभी हम Sunny सर्का और खानी सर्का दोनों का SST का video देखें दोनों का video हम एक की साथ देखते हैं और सुपर हम SST का video भी देखे थे काफी interest था करकर topic जो जो सर्का नहीं देखें देखेंगे क्योंकि काफी सारे चीजों का discussion किये हैं sir और अच्छे से बताएं हैं तो वो topic न मेन होता है पेड़ागोजी में और उनको देखना भी चाहिए तो वो topic भूलिएगा नहीं जाके आप लोग देख लेज़ेगा और Sunny sir भी अभी अच्छे से पढ़ा रहे हैं Sunny sir को क्या ही गाना सबी लोग अपने अपने जगा पे अच्छे से पढ़ा रहे हैं सबी तीचर अपने मैच्छे होते हैं बट इस्टूलेंट्स के ओपर यह डिपेंड करते हैं अभी नाकाबिद है और फिर आपके बता हैं इंगे क्या काम होता है या कि देनों से सोच रही थी जाने के लिए मतलब बहुत दीनों से कह रहे हैं खानली आजा के मौका मिला है बाबू आके है खाना बेगरा बन किया है और बाबू को खाना खिला भी दिये हैं और बाबू घर में रहेगा और अभी बज़ रहा है एक बज़ दिया है त्यार होते हैं पता यह नहीं सबता समय कब फ़तम होते हैं और अभी हम जा रहे हैं द प्रवाद चेंज करके लेट करें और मिलगे आप गोग से बाद में तब फिर हम अपनी बात से रख करेंगे, काम तो भूआ नहीं है, बच्छे लोग भी मेरे इंटी जारण बैठी थे, तीम बज़े के तरीमान आ गाय थे, डेट कापी हो गया, काम भी ने हुआ, फाल जो का अब हम थाग भी गए, तोड़े सा अराम करेंगे, फिर हम आप हों से, अभी बज़ किया है, रात का 11.11.13 बुनाट और अभी ज़श्ट हम मोबाईल, मोडीटियो एडिट करके खतर में किये हैं, और अब हम मतलब सो जाएंगी, क्योंकि मोबाईल चार्ज नहीं है, इस मेरा भी चार्ज खत्म हो गया है, तो यदि ब्लॉग आप लोगों को अच्छी लगे हैं, तो लाइक कीज़ेगा, चैनल पर नहीं होगे तो सब्सक्राइब कीज़ेगा, और मिलते हैं, कल का ब्लॉग है, पैंच से आने के बाद हम कुछ भी सूट नहीं की थे, इस वज़ स